ओम हनुमते नमः। नमस्कार मित्रों, मैं अविरल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नेति।
मित्रों, जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल एक विशेष श्रृंखला हम चला रहे हैं। उसी विशेष श्रृंखला में आज बात करते हैं लहसुन के औषधीय प्रयोगों की। लहसुन का वैज्ञानिक नाम एलियम सैटिवुम एल है। प्राचीन काल से ही लहसुन का औषधीय प्रयोग होता रहा है। लहसुन में गंधक की अधिकता होती है। इसे पीसने पर एलिसिन नामक यौगिक प्राप्त होता है, जो प्रतिजैविक विशेषताओं से भरा होता है। इसके अलावा इसमें प्रोटीन, एंजाइम तथा विटामिन बी, सैयोनिन, फ्लैवोनाइड आदि पदार्थ पाए जाते हैं। प्रस्तुत वीडियो में हम लहसुन के कुछ औषधीय प्रयोगों की चर्चा करेंगे। हाई बीपी की समस्या से जूझ रहे लोगों को रोजाना लहसुन खाना चाहिए। लहसुन खाने से हाई बीपी में आराम मिलता है। डायरिया और कब्ज की रोकथाम में लहसुन बहुत फायदेमंद है। पानी उबालकर उसमें लहसुन की कलियां डाल लें। खाली पेट इस पानी को पीने से कब्ज और डायरिया दोनों में आराम मिलता है। लहसुन खाने से खून का जमाव नहीं होता और हार्ट अटैक का खतरा कम होता है। खाली पेट लहसुन की कलियां चबाकर खाने से पाचन दुरुस्त होता है और भूख खुलकर लगती है। लहसुन खाने से सर्दी, जुकाम, खांसी, अस्थमा, निमोनिया और ब्रोंकाइटिस के इलाज में लाभ मिलता है। लहसुन में एलिसिन नाम का पदार्थ होता है, जो पुरुषों के मेल हार्मोन यानी सेक्स हार्मोन के स्तर को ठीक रखता है। इससे पुरुषों में इरेक्टाइल डिस्फंक्शन दूर होता है। वहीं लहसुन में सेलेनियम और विटामिन पाए जाते हैं, जिससे स्पर्म क्वालिटी बढ़ती है। भुने लहसुन के सेवन से दांतों के दर्द में आराम मिलता है। दांतों के दर्द होने पर लहसुन को पीसकर दांतों पर रखने से तुरंत आराम मिलता है। लहसुन का सेवन करने से शरीर में गर्मी आती है और ठंड से रक्षा होती है। लहसुन को खास तौर से प्रोस्टेट और ब्रेस्ट कैंसर से बचाने वाला माना जाता है। लहसुन के सेवन से शरीर में टी सेल्स, फैगोसाइट्स, लिम्फोसाइट्स आदि प्रतिरोधी तत्व बढ़ते हैं। इससे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और संक्रमण से बचाव होता है। डायबिटीज के मरीजों के लिए लहसुन एक वरदान है। यह शरीर में ग्लूकोज के स्तर को नियंत्रित करता है, इसीलिए शुगर के रोगियों को लहसुन का नियमित इस्तेमाल करना चाहिए। कोई भी औषधीय प्रयोग बिना किसी योग्य चिकित्सक के परामर्श के नहीं करना चाहिए, अन्यथा हानि भी हो सकती है। मित्रों।
हमारे वीडियोज आपको कैसे लग रहे हैं? अगर अच्छे लग रहे हैं तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। नमस्कार।